अलग अलग इस्थानों पर बनी मौसम प्रणालियों के असर से वातावरण में नमी आने का सिल्सला बना हुआ है इस वजह से मदप्रदेश के अधिकतर शहरों में तेज रफ्तार से हवाई चलने के साथ गरत चमक के साथ वर्षा हो रही है इस इकरम में पिछले 24 घंटों के दौरान शुकरवार को सुभा सारे 8 बजे तक सागर में 8.2 बोपाल में 2.7 सागर में 2.2 रतला में 1.8 गौलियर में 0.8 बैतूल में 0.6 मिली मीटर वर्षा हुए मौसम वग्यानियों के मताबिक शुकरवार को दोपहर के बाद भोपाल और उच्वेन नर्मदापुरम गौलियर सागर जबलपुर संभागों के जिले में गरत चमक के साथ वर्षा होने की संभावना है इस दोरान कहीं कहीं ओले भी गिर सकते हैं मौसम का इस तरह का मिजवास 21 मार्च तक बना रह सकता है